अशोकनगर में हिट एंड रन केस मामले में पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं जैन समाज का आरोप है कि पुलिस असली आरोपी को बचा रही है। हादसे के प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि 70 वर्षीय वृद्ध विजय जैन को रौंदने वाला ड्राइवर 20 से 22 साल का युवक था, जबकि पुलिस ने 44 साल के युवक को अरेस्ट किया है। देखिए रिपोर्ट।
एक तरफ जहां कमलनाथ सरकार ने अपने पुलिस स्टाफ को मुलजिम पर रियायत न बरतने का फरमान दिया है, वहीं दूसरी ओर अशोकनगर जिला की पुलिस ही अपराधियों को पकड़ने की जगह उन्हें बचाने का काम कर रही है। दरअसल अपराधियों को संरक्षण देने की पुलिसिया कारगुजारी का यह मामला अशोकनगर से जुड़ा है, जहां 14 जुलाई की रात 8 बजे एक तेज रफ्तार कार ने सड़क से गुजर रहे एक वृद्ध को न सिर्फ टक्कर मारी, बल्कि टक्कर मारने के बाद कार चालक वृद्ध को रौंदता हुआ मौके से फरार हो गया। सीसीटीवी में आप देख सकते हैं कि सफेद रंग की इस कार ने किस कदर बुजुर्ग को टक्कर मारी है।
प्रशासन मुर्दाबाद, पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद, पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद।
वहीं इस हिट एंड रन केस में वृद्ध जीवन और मरण के बीच संघर्ष कर रहे हैं। घटना के प्रत्यक्षदर्शी कुछ युवाओं ने कार का पीछा भी किया, लेकिन वे कार चालक को रोकने में नाकामयाब रहे। घटना के वक्त मौजूद रहे युवक ने ड्राइवर की उम्र का खुलासा करते हुए कहा कि यही कोई उम्र 20-22 साल रही होगी, जबकि पुलिस ने 44 साल के युवक को आरोपी बनाया है।
ये घटना हुई है उस टाइम मैं खुद ही गंज में था और मेरे सामने ये घटना हुई है। ये जो व्यक्ति गाड़ी चला रहा था उसकी उम्र बीस या इक्कीस साल रही होगी। और मुझे ये ज्ञात हुआ है, जो पुलिस ने जिस आप आरोपी को पकड़ा हुआ है उसकी उम्र चवालीस साल है। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि ये पुलिस की मिली भगत है उस आरोपी के साथ जिसको यह दूसरे आरोपी आरोपी को पेश किया गया है।
हाँ, उसी दिन दे दिया था मैंने। हाँ, वो कोई भी कार्रवाई नहीं, उसी दिन नंबर ही मिल गया था, नंबर ट्रेस हो गया था, सब कुछ हो गया था। और सब बता भी रहे थे कोचिंग पे दो तीन लड़कों लड़के थे, उनको अगर आप कोचिंग वाले लड़कों से अगर सख्ती से थोड़ी पूछताछ करें तो वो लड़के का उन्हें ही पता है कि कौन लड़का गाड़ी चढ़ा के चला गया।
दरअसल मीडिया और सामाजिक संगठनों के लचर रवैये को लेकर एक ज्ञापन अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक को दिया। ज्ञापन लेने के दौरान अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सुनील शिवहरे ने बताया कि पुलिस ने ज्ञापन के पहले ही गाड़ी जब्त कर ड्राइवर को हिरासत में लिया है।
आज जैन समाज के कुछ लोगों ने उसके ज्ञापन दिया था, उसके पहले ही सुबह हम लोग उसको गाड़ी भी रिकवर कर लिए और ड्राइवर को भी अरेस्ट कर चुके हैं। इसमें आपका दो सौ उन्यासी, तीन सौ सैंतीस इनिशियली लगाई गई थी और एक्सरे रिपोर्ट आदि प्राप्त की जा रही है और जो भी धाराएं बढ़ेंगी उनका इजाफा किया जाएगा। ड्राइवर का नाम भूपेंद्र सन ऑफ जर्नल सिंह, उम्र लगभग बताया थाने से चवालीस साल। इस संबंध में वो अपना आके आवेदन दे सकते, थाने पे अपने बयान कराएं। अगर उनके पास कोई ऐसा प्रूफ है कि भाई ये नहीं था, कोई दूसरा था, क्योंकि तत्समय तो इसको पकड़ा नहीं गया था, आज इसको जाके पकड़ा गया है, तो इसने गाड़ी चलाना को स्वीकार किया हुआ है। अगर उनके पास ऐसा है तो हमारे पास आके तथ्य अपने पेश कर सकते हैं।
एडिशनल एसपी की इस मांग से पुलिस की असली आरोपी को बचाने की मंशा साफ जाहिर हो रही है, क्योंकि पुलिस जांच नहीं बल्कि पीड़ितों से घटना के साक्ष्य मांग रही है, जबकि जिस स्थान पर घटना हुई उसके आसपास पुलिस के ही सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं। अब ऐसे में सवाल उठता है, सबूत ढूंढने का काम पुलिस का है या फिर फरियादी का। Bureau report, MP news, Ashoknagar.